Hello friends, today we will talk about the three regrets of the stock market. काफ़ी यूनिक वीडियो होने वाली है एंड मैं आपको ये तीनों रिग्रेट्स के बारे में बताऊंगा। I am sure आप ये सारे रिग्रेट्स के साथ आप रिलेट करोगे, आप कहोगे हाँ यार ये सारे रिग्रेट्स एक्चुअल में हमें होते हैं। एंड डोंट वरी, मैं देन आपको इनके सबके सॉल्यूशंस भी बताऊंगा कि इस रिग्रेट्स को हमने मैनेज कैसे करना है। तो सर फर्स्ट वन इज़ कि अगर आप कोई स्टॉक सेल कर देते हो एंड उसके बाद वो और ऊपर जाता रहता है तो तो ऑब्वियस है आपको रिग्रेट होगा ही। ये वाला रिग्रेट सबको होता है एंड ये चीज़ हर कोई फेस करता है। फिर आप हमेशा यही अपने फ्रेंड्स को स्टोरीज बताते हो कि यार ये स्टॉक, जैसे बजाज फाइनेंस का काफ़ी लोग बताते हैं कि यार ये स्टॉक मैंने लिया था और उसके बाद मैंने सिर्फ इतने परसेंट बाद मैंने इसको सेल कर दिया था एंड आज देखो ये स्टॉक कहाँ का कहाँ पहुँचा हुआ है। फिर आप यही स्टोरीज बताते हो कि यार अगर मैंने अभी तक रखा होता ये स्टॉक तो आज मेरा पोर्टफोलियो इतना हो जाता, आज मेरी इस स्टॉक में इतने सारे पैसे बन जाते, इतनी रिटर्न्स मेरी बन जाती। फिर आप बस उसके चार्ट्स को एंड उसकी पास्ट परफॉर्मेंस को देखते रहते हो, ना आप उसमें दोबारा एंट्री ले पाते हो, बट आप उसको बस देखते रहते हो एंड बस रिग्रेट करते रहते हो। तो ये I am sure आप सबने किया होगा, मैंने भी किया है, सारे ये वाला पॉइंट करते ही हैं कि एक बार स्टॉक को जल्दी सेल कर देते हैं एंड बाद में रिग्रेट करते हैं कि इतनी जल्दी क्यों सेल कर रहा था। तो अब इसका सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन इज़ कि आप कभी भी अपनी पोजीशंस को पूरी सेल मत करो। आप उसको अगर पोजिशनल ट्रेडिंग कर रहे हो, स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हो, आपका जिस पॉइंट पे आके एक लेवल पे आपने बुक करना है उसको पार्शियल बुकिंग करो एंड जो बाकी की पोजीशन है उसको आप ट्रेल करो। ट्रेल करने के लिए आप मूविंग एवरेज का यूज़ कर सकते हो, सुपर ट्रेंड का यूज़ कर सकते हो एंड और भी काफ़ी ट्रेल करने के लिए और भी काफ़ी स्ट्रेटजीज होती हैं। उन स्ट्रेटजीज़ को लर्न करने के लिए आप मेरी ऐप डाउनलोड कर सकते हो। मेरी ऐप के अंदर A to Z of stock market trading की एक कंप्लीट वीडियो सीरीज़ है। इन सिक्सटीन वीडियोज़ में मैंने पूरा एक्सप्लेन करा हुआ है, बिल्कुल बेसिक से लेके एडवांस तक कि कैसे आपको चार्ट्स रीड करने हैं, आपको चार्ट पैटर्न्स कैसे देखने हैं, उसके बाद स्ट्रेटजीज़ क्या होती हैं, कैसे पार्शियल बुकिंग करनी होती है। तो पूरा कंप्लीट इसके अंदर आपको वीडियो सीरीज़ मिल जाएगी, वो आप चेक कर सकते हो। इसी सब चीज़ों को मैंने उसके अंदर समझाया हुआ है। नेक्स्ट रिग्रेट इज़, अगर आप बेच देते हो किसी स्टॉक को एंड वो वहीं से गिरता है तो तब भी आपको रिग्रेट होता है। आप कहते हो यार इतने अच्छे पॉइंट पे मैंने बाय किया था, इतने अच्छे पॉइंट पे मैंने बाय सेल किया, उसको एग्जिट करा है कि वो वहीं से गिर रहा है। मैंने एंट्री भी बिल्कुल ठीक करी थी, मैंने एग्जिट भी बिल्कुल ठीक करी थी, बट फिर भी आप रिग्रेट क्या करते हो कि यार मैंने इतने अच्छे पॉइंट पे सेल भी कर दिया, वहाँ से गिर भी रहा है, मेरी टाइमिंग इतनी अच्छी थी, तो मैंने उसमें पोजीशन साइज अच्छी क्यों नहीं करी, मैंने उसमें इतना पोर्टफोलियो का अपना इतना कम पार्ट को डाला था।
क्योंकि अगर आपने किसी स्टॉक में फिफ्टी परसेंट पोजीशन भी ले ली है और फिफ्टी परसेंट भी उसमें मूव ले ली है, हंड्रेड परसेंट मूव ले ली है, आपको अगर उसमें हंड्रेड परसेंट रिटर्न्स मिल गए, आपको कोई स्टॉक डबल हो गया, बट आपने अपने पूरे पोर्टफोलियो को उसमें डाली एक परसेंट है, तो आपके पूरा पोर्टफोलियो में ज़्यादा मूव नहीं करेगा। और अगर आपकी कोई स्टॉक चला ही थर्टी फोर्टी परसेंट है, पर उसमें आपने अपने पूरे पोर्टफोलियो का दस से बारह परसेंट डाल दिया था, तो वो उतनी मूव भी आपको काफ़ी अच्छा आपका पोर्टफोलियो पूरा हिला देगी। तो इसको आप कैसे मैनेज करना है? स्विंग ट्रेडिंग के लिए मैं इसमें कैसे मैनेज करता हूँ कि जब भी कोई पोजीशन स्टार्टिंग में लेनी है, मैं उसमें फाइव टू सेवन परसेंट अपने पूरे पोर्टफोलियो को उसमें एक बार ही लगाता हूँ, and then I pyramid up. और कोई स्टॉक पोजीशन के लिए मैंने लेना है, एक बारी इनिशियल एंट्री जो होती है वो फाइव टू सेवन परसेंट होती है, डिपेंडिंग ऑन कि उसका रिस्क कितना ज़्यादा है उस टाइम पे, उसका स्टॉप लॉस कितना दूर है उसके अकॉर्डिंग। एक बारी जब उसमें एंट्री करनी है, उसके बाद आप उसमें पिरामिड करोगे, आप ऊपर चलते हुए अच्छे स्टॉक के अंदर और पैसे डालोगे। यूजुअली हम क्या करते हैं, जो स्टॉक गिर रहा है हम उसमें एवरेजिंग करते हैं, बट हमने अपवर्ड एवरेजिंग करनी है। अपवर्ड एवरेजिंग के लिए भी आप कैसे कर सकते हो कि यहाँ तो आप जब वो रिट्रेस हो रहा है अपनी कोई इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज पे, डिपेंडिंग ऑन कि आपकी स्ट्रेटजी क्या है, जब वो अपनी इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज पे रिट्रेस कर रहे हैं, जैसे कि ट्वेंटी एम ए या फिफ्टी एम ए, वहाँ पे आके फिर वो कुछ बुलिश आपको सिग्नल दे रहा है, कुछ बुलिश फॉर्मेशन बना रहा है, वहाँ पे आप ऐड कर सकते हो। या फिर वो एक अच्छी मूव देने के बाद एक वो साइडवेज एक पैटर्न बनाता है, एक राउंडिंग बॉटम, एक या फिर कप बनाता है, एक बेस बनाता है, वहाँ से फिर वो आपको एक फ्रेश ब्रेकआउट दे रहा है, वहाँ पे आप पिरामिडिंग कर सकते हो। तो पिरामिडिंग करने के भी काफ़ी होते हैं, सुपर ट्रेंड भी आप यूज़ कर सकते हो, बट आप उसमें एक बार ही एक पोजीशन बना के उसमें पिरामिडिंग करने से होता क्या है कि आपकी एक अच्छे स्टॉक में अच्छी पोजीशन बन जाती है। बिकॉज जब तक आप एक अच्छी पोजीशन से एक अच्छे स्टॉक को राइड नहीं करोगे, तब तक आपके ओवरऑल पोर्टफोलियो में इतना डिफरेंस ही नहीं होगा। एंड कभी भी हम इनिशियली बहुत बड़ी पोजीशन नहीं ले सकते, बिकॉज अगर स्टॉप लॉस हिट होगा तो वो भी बड़ी पोजीशन से ही होगा। तो हमेशा एक छोटी पोजीशन से स्टार्ट करो, एंड जब आपको वो स्टॉक खुद दिखा रहा है, वो प्रूव कर रहा है कि हाँ मैं एक अच्छा स्टॉक हूँ, मैं एक अच्छे ट्रेंड से अपवर्ड मैं चल रहा हूँ, तब उसके अंदर इंक्रीमेंट्स करते रहो, तब उसके अंदर और पोजीशन एंटर करते रहो। उससे आप एक अच्छे स्टॉक को एक अच्छे पोजीशन साइज के साथ राइड कर पाओगे। थर्ड पॉइंट इज जो आप करते हो कि यार ये स्टॉक मैंने देखा था, मुझे स्टॉक की स्टोरी बहुत अच्छी लगती है, मुझे ये स्टॉक फंडामेंटली भी बहुत अच्छा लगा था, मुझे इसका चार्ट भी बहुत अच्छा लगा था, बट यार मैंने लिया ही नहीं। मैंने अपने फ्रेंड्स को भी बता दिया था, पर मैंने खुद एक भी शेयर नहीं लिया। ये रिग्रेट भी आप बहुत बारी करोगे। कितनी बारी आप बिल्कुल सही लेवल पे किसी स्टॉक को देख रहे होते हो, उसको स्टडी कर रहे होते हो, बट बाई चांस किसी वे से वो स्टॉक नहीं लेते, या तो कोई और स्टॉक ले लेते हो, या फिर उस टाइम पे आप वो स्टॉक को बिल्कुल आपके ध्यान से निकल जाता है एंड वो स्टॉक मिस हो जाता है। एंड उसके बाद बस फिर आप अपने फ्रेंड्स को बताते रह जाते हो कि यार ये स्टॉक तो मैंने भी देखा था, इतने साल पहले देखा था, इतने अच्छे लेवल पे मुझे मिल रहा था, मैंने नहीं लिया, एंड अगर ले लिया होता तो इस टाइम पे मेरे इतने पैसे बन जाते अगेन वही सेम स्टोरीज अपने फ्रेंड्स को बताते। मेरे काफ़ी फ्रेंड्स हैं यूएस में जो ट्रेड करते हैं, जो अमेज़ोन के ट्रेंड को देख रहे थे आज से पंद्रह बीस साल पहले, वो पूरा देख रहे थे कि यार कितना ज़्यादा उनके घरों में अमेज़ोन यूज़ हो रहा है, जैसे अब हम इंडिया में कर रहे हैं। वो उस चीज़ को बहुत साल पहले वहाँ पे देख रहे थे। उसके बाद भी उन्होंने अमेज़ोन का एक भी शेयर नहीं लिया। काफ़ी मेरे फ्रेंड्स ने उसको टच भी नहीं किया। किसी ने अगर लिया भी था तो उसने बहुत जल्दी एग्जिट करके उससे निकल गए थे, बट किसी ने भी उसमें एक भी शेयर नहीं लिया और अभी तक कोई भी वो फ्रेंड अभी तक उसको होल्ड भी नहीं कर रहा है बिकॉज उसमें पोजीशन ली ही नहीं है। तो इसका सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन इसका ये है कि अगर आपको कोई स्टॉक लेना भी है, लॉन्ग टर्म के लिए भी लेना है, आपको वो अच्छा लग रहा है, तो उसमें आप एटलीस्ट अपने पोर्टफोलियो का एक परसेंट ही डाल दो, बट उसमें एंट्री ले लो। एक परसेंट ही डालना, मैं कहता हूँ उसका एक शेयर ले लो। सिर्फ एक शेयर लेने से क्या होगा कि अब वो आपके रडार में आ जाएगा, बिकॉज आपने एक शेयर ले लिया है तो अब आपकी वो ट्रैकिंग उसको करना बहुत ईजी हो जाएगा, बिकॉज वो आपके पोर्टफोलियो में आपको दिखता रहेगा। अब एक शेयर से I know कुछ होगा ही नहीं, अगर कोई बहुत छोटी अमाउंट का शेयर है, एक शेयर लेके आप बैठ भी जाओगे तो कुछ नहीं होगा, बट एक बारी वो आपके रडार में है, एक बारी वो आपके एक्टिव पोजीशंस में है, एक बारी आपकी वॉच लिस्ट से निकल के वो आपकी पोजीशंस में आ गया, आपके पोर्टफोलियो में आ गया, चाहे वो एक शेयर के साथ ही आए, अब वो आपको एक शेयर के साथ ही आपके रेगुलर अब आपके, आपके सामने हमेशा आपको रोज़ दिख रहा है। अब आप जब देखोगे कि हाँ यार मैंने ये एक शेयर लिया था, अब ये बहुत अच्छा चलना स्टार्ट हो गया, अब तो ये अच्छी मूवमेंट दे रहे हैं, फिर आप उसका दोबारा से चार्ट खोल के देखोगे। अगर वो आपने एक शेयर ना लिया होता फिर तो इतने शेयर्स है मार्केट में, इतनी न्यूज़ है, इतने नॉइज़ है, इतने लोग हर रोज़ इतने चार्ट्स डाल रहे हैं सोशल मीडिया पे, फिर तो आपका वो शेयर मिस ही हो जाएगा। एंड जब आप बाद में उसे देखोगे तब तक वो ऑलरेडी इतना अच्छा चल चुका होगा कि फिर आपका वो मिस हो जाएगा, फिर आप उसे ले ही नहीं पाओगे। बट अगर आपने उसका सिर्फ एक शेयर ले लिया होगा तब वो एक्टिवली आपके सामने, एक्टिवली आप उसको रोज़ देख रहे हो, तब आप दोबारा से उसको हाँ प्लान कर सकते हो कि हाँ यार मैंने एक शेयर लिया था, बहुत अच्छी मूव दे रहा है ये, बहुत जल्दी मूव दे रहा है, इसमें मोमेंटम अच्छा आ रहा है, चलो मैं इसका दोबारा से एक बारी वीकेंड पे बैठ के चार्ट देखूंगा, दोबारा से मैं वीकेंड पे बैठ के इसकी दोबारा से स्टडी करूँगा, इसके फंडामेंटल्स देखने अगर मैं वो भी देखूंगा, मैं इसकी ओवरऑल स्टडी करूँगा पूरी। वो होगा तभी अगर आपने उसका एक परसेंट या फिर एक शेयर लिया होगा। तो इस एक शेयर लेने की भी बहुत ज़्यादा वैल्यू है। जस्ट वो ये वैल्यू है कि आपका वो जो स्टॉक है आपकी वॉच लिस्ट में, या फिर आपके हो सकता है वॉच लिस्ट में भी आपने ना डालो, आपने सिर्फ एक बार देख के छोड़ दिया हो, अब वो एक्टिवली आपकी पोजीशन में है, अब वो एक्टिवली आपके सामने ट्रैक हो रहा है, अब वो आपके रडार में आ गया है, अब उसको मिस करना मुश्किल है, अब आपके सामने वो है। इसलिए one percent of the total portfolio और ओनली वन शेयर, ये दोनों बहुत अच्छे से वर्क करते हैं। एंड आपका ये जो रिग्रेट है कि यार मैंने स्टॉक देखा है मिस कर दिया, वो रिग्रेट आप, रिग्रेट आपको उसके बाद नहीं होगा।
तो these were the three regrets of stock market. I know कि मैंने बहुत एक जल्दी एक वीडियो में, बहुत छोटी वीडियो में कवर करे इन सबको, एंड इन सब काफ़ी डिटेल में आपकी मैं इन्हीं सब पॉइंट्स को और भी अपनी वीडियोस में डिस्कस करता रहता हूँ। ये सारी सीरीज़ ही साइकोलॉजी की मैं इसलिए बना रहा हूँ बिकॉज टेक्निकली चार्ट्स तो देखो आपको आजकल मिल जाते हैं सोशल मीडिया पे, बहुत लोग डाल रहे हैं, टेक्निकल समझा भी रहे हैं, इंडेक्स की भी ट्रेडिंग समझा रहे हैं सारे, बट जब तक आपकी साइकोलॉजी क्लियर नहीं है, जब तक आपको यही नहीं पता कि आपके खुद के पैटर्न्स क्या है, आप कैसे ट्रेड कर रहे हो, कैसे नहीं ट्रेड कर रहे हो, जब तक वो क्लैरिटी नहीं है तब तक आपके लॉसेस चलते रहेंगे एंड आपको समझ भी नहीं आएगा कि लॉसेस क्यों हो रहे हैं। जब आप ऐसे पॉइंट्स को देखोगे, समझोगे, तब आपको रियलाइज़ होगा कि हाँ यार मैं क्या मिस्टेक्स कर रहा हूँ, वो मिस्टेक्स के पीछे रीज़न क्या है एंड उसको ये सोल्यूशंस के साथ अब इम्प्रूव कैसे करना है कि मेरी ट्रेडिंग ओवरऑल अच्छी हो पाए। तो I hope this video was helpful. आपका जो भी फीडबैक है मुझे कमेंट्स में बताओ। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो please like this video and share this video with all your friends. Thank you.